टिकट की टिक-टिक को लेकर कांग्रेस के दिग्गजों में टकराव शुरू हो गई है। जी हां, कमलनाथ, सिंधिया और दिग्गी में विधानसभा टिकटों को लेकर घमासान जारी है। देखिए रिपोर्ट।
madhya pradesh में विधानसभा चुनाव का टिकट पक्का करने दिल्ली में मजमा लगा है। राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज है। टिकट को लेकर कांग्रेस में घमासान जारी है, क्योंकि कुछ सर्वे सामने आने के बाद कांग्रेसियों को यह पक्का लग रहा है कि प्रदेश में उनकी सरकार बन रही है। इसी के मद्देनजर कांग्रेस अंदर खाने में सीएम के पद को लेकर भी जंग तेज हो गई है। राजनीतिक पंडितों का मानना है कि दिल्ली में कमलनाथ, दिग्विजय सिंह और मीनाक्षी नटराजन में खासा तालमेल बैठ रहा है, जबकि ज्योतिरादित्य सिंधिया अभी भी अपने दम पर टिकटों की लड़ाई लड़ रहे हैं। गौर करने वाली बात यह है कि ये तीनों दिग्गज मालवा की 48 सीटों पर ज्योतिरादित्य सिंधिया को टिकट लेने से रोकना चाहते हैं, क्योंकि मालवा पूर्व में सिंधिया रियासत का हिस्सा रहा है और इस इलाके में सिंधिया का एकाधिकार माना जाता है। ऐसे में कांग्रेस की सरकार बने तो सिंधिया को सीएम बनने से रोका जा सके। मालवा के पीपलिया मंडी और gwalior चंबल इलाके में राहुल गांधी की सभाओं में जो जनसैलाब उमड़ा, उससे सिंधिया के निश्चित तौर पर नंबर बढ़े हैं और इससे इस बढ़ते कद के चलते भी कांग्रेस में घमासान संभव है। Bureau report, MP news, Bhopal.